Welcome to Sarika Vlogs. Hello friends, मैं सारिका Sarika Vlogs में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ प्याज का पराठा मॉर्निंग का नाश्ता में। एक ये देखिए, इसको प्याज को हमने छोटे छोटे बारीक टुकड़े में काट लिया है और यहाँ पे कुछ मसाले हैं जो इसमें डालना है। ये है मंगरेला, जिसको कलौंजी बोलते हैं, ये अजवाइन, ये हरा मिर्च, अदरक और नमक है स्वाद के अनुसार। और इसको सबको अब हम आटे में मिक्स कर लेंगे। ये आटा लिया मैंने और उसमें जितना भी प्याज हमने काट के रखा था उसको इसमें डाल दे रही हूँ। फिर इसमें जो भी मसाला मैंने आपको दिखाया, जैसे मंगरेला है जिसको कलौंजी आप लोग बोलते हैं, ये डाल देंगे पहले। फिर अजवाइन को हम हाथ पे रगड़ के डालेंगे, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ये हरा मिर्च है। फ्रेंड्स, अगर आप लोग बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरा मिर्च नहीं दीजिएगा। ये अदरक डाला मैंने और ये नमक टेस्ट के अनुसार। अब सभी को पहले ही ऐसे ही मिक्स कर लेंगे, अभी पानी नहीं डालेंगे। जब ये सब मिक्स हो जाएगा तो थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। ज़्यादा पानी डालने पे वो गीला हो जाएगा तो वो क्या होता है, नमक से ना पानी छोड़ता है तो आटा और गीला हो जाएगा। तो हल्का सॉफ्ट मतलब आटा सानना है, टाइट भी नहीं करना है। और थोड़ा बस थोड़ा थोड़ा आटा पानी डाल के आटा को गूँथ लीजिए इस तरह से। फ्रेंड्स, ये नाश्ते में बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसको अचार के साथ या टोमेटो केचप के साथ खा सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं। ये देखिए मेरा आटा गूँथ के तैयार हो गया है। इसको ज़्यादा देर छोड़ना नहीं है, इसको जैसे साने हैं उसके बाद तुरंत बना लीजिए। ज़्यादा देर छोड़िएगा तो ये गीला होते चला जाएगा आटा। अब देखिए, अब हम आपको इसका पराठा बनाकर दिखाते हैं कि कैसे बनता है। आप बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं इसको, उसमें मिर्च नहीं डालिए, लंच में बच्चे बहुत पसंद से खाएंगे इसको। छोटा छोटा लोई कर लीजिए, लोई करने के बाद उसको उसमें थोड़ा सा आटा लगा लीजिए। आटा लगाने के बाद उसको बेल रही हूँ। इधर तब तक मेरा तवा चढ़ा हुआ है गर्म होने के लिए, मेरा तवा गर्म हो रहा है। और पराठा को बेल एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बेलना है, क्योंकि ये आटा तो टाइट है नहीं। अब इसको तवा पे डाल रही हूँ। एक चीज़ ध्यान रखना है फ्रेंड्स, तवा पे डालने के बाद पहली बार में आप तुरंत इसको पलट दीजिएगा, नहीं तो नीचे से वो एक तरफ ज़्यादा जल जाएगा। इस तुरंत पलटने से क्या होता है ना कि पराठा अच्छे से सेक आता है। और फ्लेम को जो है ना मीडियम रखिएगा, हाई नहीं। ये देखिए मेरा पराठा अब लगभग बनने पे है। एक बार आप इस तरह से बना के देखिए कैसा लगता है आपको बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अभी तक नहीं किए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। ये देखिए मेरा पराठा बनके तैयार है। आप ये अचार या टोमेटो केचप के साथ खाइए।